ईसवी 1756 के अंतिम महीनों में अहमद शाह अब्दाली तेजी से दिल्ली की ओर बढ़ रहा था। हालांकि इस काल की दिल्ली के पास अहमद शाह अब्दाली को देने के लिए विशेष कुछ नहीं था, क्योंकि दिल्ली को तो ईसवी सत्रह सौ उनचालीस में Nadershah ने पहले ही लूटकर कंगाल बना दिया था। फिर भी अहमद शाह अब्दाली मुल्तान तथा लाहौर पर विजय प्राप्त करने के बाद दिल्ली की ओर क्यों बढ़ रहा था, इस तथ्य पर विचार किया जाना चाहिए। अहमद शाह अब्दाली जानता था कि लाल किला कंगाल हो चुका है, इसलिए अब्दाली का वास्तविक लक्ष्य दिल्ली न होकर कुछ और था और वह जानता था कि दिल्ली उसका विरोध नहीं कर सकेगी, किंतु उसे अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए उसे दिल्ली से होकर गुजरना आवश्यक था। अहमद शाह अब्दाली ने सुन रखा था कि इस समय भारत में दो ही धनाढ्य व्यक्ति हैं, एक तो बंगाल का नवाब शुजाउद्दौला तथा दूसरा भरतपुर का राजा सूरजमल। अब्दाली को यह भी जानकारी थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने खूनी पंजे नवाब शुजाउद्दौला की गर्दन में भली भांति गाड़ दिए हैं। इस कारण अहमद शाह अब्दाली चाहकर भी शुजाउद्दौला तक नहीं पहुंच सकेगा। अतः अहमद शाह अब्दाली भरतपुर के खजाने को लूटने के लिए व्याकुल हो उठा। जब दिल्ली की जनता को ज्ञात हुआ कि अहमद शाह अब्दाली दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए आ रहा है, तो दिल्ली की जनता मुगल बादशाह की राजधानी को छोड़कर अन्य स्थानों पर भाग गई। अधिकतर लोगों ने जाट राजा सूरजमल द्वारा शासित क्षेत्रों में शरण ली। मथुरा पर उन दिनों सूरजमल का अधिकार था, इसलिए दिल्ली की जनता ने बड़ी संख्या में मथुरा में शरण ली। बादशाह Alamgir की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। फिर भी उसने जाटों और मराठों का सहयोग प्राप्त करने के लिए अपने दूत भिजवाए। Maharaja Surajmal जाट ने तिलपत में मुगल सरदारों तथा Najeebkhan रूहेला से लंबी वार्ता की। सूरजमल चाहता था कि मराठों को उत्तर भारत की राजनीति से दूर रखा जाए तथा उन्हें नर्मदा पार करके लौट जाने के लिए कह दिया जाए। Maharaja Surajmal ने सुझाव दिया कि रूहेला अमीर Najeebkhan रूहेलों, जाटों, राजपूतों और मुगलों की सेना को एकत्रित करके उनका नेतृत्व करे तथा अहमद शाह अब्दाली का सामना करे। किंतु मीर बख्शी गाजीउद्दीन Imadulmulk फिरोज जंग तृतीय Maharaja Surajmal के विचारों से सहमत नहीं हुआ। Imadulmulk नहीं चाहता था कि Najeebkhan को जाटों तथा रूहेलों का साथ मिल जाए, इसलिए यह वार्ता विफल हो गई।
इस पर Maharaja Surajmal अपने लड़के जवाहर सिंह को दिल्ली में छोड़कर स्वयं भरतपुर लौट गया। अहमद शाह अब्दाली के जासूस उसे दिल्ली में चल रही गतिविधियों की पल पल की खबर दे रहे थे, इसलिए वह तेज गति से दिल्ली की ओर बढ़ने लगा। उधर रूहेला अमीर Najeebkhan बादशाह Alamgir का साथ छोड़कर अहमद शाह अब्दाली से जा मिला। वह 17 जनवरी सत्रह सौ सत्तावन की रात्रि में यमुना जी को पार करके अब्दाली के पास चला गया। इस समय केवल अंताजी मानकेश्वर अकेला ऐसा वीर था जो अपनी छोटी सी सेना के साथ अब्दाली का मार्ग रोक कर खड़ा हुआ। उसे अब्दाली की सेना ने सरलता से परास्त कर दिया। उसका परिवार भरतपुर में होने के कारण सुरक्षित रहा। Najeebkhan और अहमद शाह अब्दाली की दोस्ती हुई जानकर वजीर Imadulmulk ने अपने शत्रु Maharaja Surajmal जाट से संधि कर ली और अपने परिवार को डीग भेज दिया। जब अहमद शाह अब्दाली दिल्ली के निकट पहुंचा तो बादशाह Alamgir द्वितीय अपने मंत्री शाह वलीउल्लाह, अपने दरबारी अमीर Najibuddoula तथा अपने परिवार के सदस्यों को लेकर अहमद शाह अब्दाली का स्वागत करने के लिए आगे बढ़ा। दोनों बादशाहों ने युद्ध की बजाय शांति का मार्ग अपनाने का निर्णय लिया। अहमद शाह अब्दाली ने बादशाह Alamgir से एक करोड़ रुपए लिए तथा उसे हिंदुस्तान का बादशाह और रूहेला अमीर Najeebkhan को Alamgir के दरबार में अपना प्रतिनिधि नियुक्त किया। दोनों पक्षों में हुई संधि के अनुसार बादशाह Alamgir द्वितीय ने अहमद शाह अब्दाली के पुत्र तिमूर शाह दुर्रानी को लाहौर का सूबेदार स्वीकार कर लिया तथा अपनी पुत्री जौहरा बेगम का विवाह तिमूर शाह से कर दिया। अहमद शाह अब्दाली ने Alamgir से कहा कि वह मरहूम बादशाह Muhammad shah Rangeela की पुत्री हजरत बेगम का विवाह अहमद शाह अब्दाली से कर दे। Alamgir ने अहमद शाह अब्दाली की यह बात भी मान ली। अब अहमद शाह अब्दाली ने लाल किले की मशहूर जमजमा तोप अपने पुत्र के लिए मांग ली। Alamgir ने यह बात भी मान ली। इसके बाद अहमद शाह अब्दाली के सैनिकों ने दिल्ली को लूटना आरंभ किया। एक महीने तक दिल्ली को लूटा और नष्ट किया गया। दिल्ली पूरे मध्यकाल में लुटती आई थी, इसलिए भूखे नंगे शहर में लूटने को बहुत कुछ बचा भी नहीं था। दिल्ली से पर्याप्त राशन पानी छीनकर अहमद शाह अब्दाली Maharaja Surajmal पर आक्रमण करने के लिए उत्सुक हुआ, ताकि वह भारत आने के अपने असली उद्देश्य को पूरा कर सके। सूरजमल का धन लूटने के साथ साथ अहमद शाह अब्दाली भरतपुर की दाढ़ में से अंताजी मानकेश्वर के परिवार तथा वजीर Imadulmulk के परिवारों को भी निकालना चाहता था, ताकि उन्हें दंडित किया जा सके।
राजा नागरमल भी सूरजमल की शरण में था। वह भी Najeebkhan का विरोध करने के कारण अहमद शाह अब्दाली के निशाने पर था। जब Maharaja Surajmal को अब्दाली के निश्चय की जानकारी हुई तो उसने राजकुमार जवाहर सिंह को मथुरा की रक्षा पर नियत किया और स्वयं दीग में जाकर मोर्चा बांधकर बैठ गया। अब्दाली ने सूरजमल को आदेश भिजवाया कि वह कर देने के लिए स्वयं हाजिर हो और अब्दाली के झंडे के नीचे रहकर सेवा करे। जिन इलाकों को सूरजमल ने हाल ही में अपने अधीन किया है, उन इलाकों को भी लौटा दे। अंताजी, Imadulmulk तथा राजा नागरमल के परिवारों को हमारे हुजूर में भेज दे। इस पर Maharaja Surajmal ने अब्दाली को व्यंग्य भरा जवाब भिजवाया। जब बड़े बड़े जमींदार हुजूर की सेवा में हाजिर होंगे, तब यह दास भी शाही ड्योढ़ी का चुंबन करेगा। राजा नागरमल तथा अन्य लोग जो मेरी शरण लिए हुए हैं, उन्हें मैं कैसे भिजवा सकता हूँ? यह जवाब मिलने के बाद अब्दाली ने जाट राज्य पर आक्रमण करने के लिए दिल्ली से प्रस्थान किया। अगली कड़ी में देखिए, अहमद शाह अब्दाली ने ब्रज के लोगों के सिर काटकर मीनारें बनवाईं।